Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल timeless है। So let's start. आज मैं सिर्फ ऑरिकल्स यूज़ कर रही हूँ आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स। सबसे पहले हमारे पास है here and now, इसका नंबर है 32। Next is a leg up, number 34. Chop wood, number 42. Mending, number 52. And then bottom of the deck पर हमारे पास है the fates, number 17. So I feel कि इस वक्त आपके पर्सन <clears throat> एक बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव माइंडसेट में नज़र आ रहे हैं। I also feel कि ये इंसान इस वक्त बहुत ज़्यादा अपनी डेली रूटीन पर फोकस्ड हैं, डे टू डे लाइफ में जो करना है, छोटी छोटी चीज़ें, अपना काम करना, घर आना, you know, अगर तो वो काम करते हैं, और अगर फीमेल भी हैं तो वो अपनी डेली रूटीन पे फोकस्ड हैं। दे दे फील के जो भी उनके पास इस वक्त है with this here and now, जो अभी उनके पास है, जो मोमेंट्स हैं, जो वक्त है, उसको वो एंजॉय करें और आगे के लिए होपफुल रहें। I feel कि बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक एनर्जी है फ्यूचर को लेकर। ये इंसान बहुत ज़्यादा परेशान नहीं है because they feel कि हमारे पास यही मोमेंट है जो अभी है। सो ना हमें फ्यूचर का पता है, पास्ट ऑलरेडी गुजर चुका है, सो जो हमारे पास अभी है उसको हमें जीना चाहिए भरपूर तरीके से। सो I feel कि जैसे ये इंसान आपके साथ इस कनेक्शन को हील करने के बारे में सोच रहे हैं with the mending card, but maybe वो बहुत ज़्यादा आजकल बिज़ी हैं, आ, उनकी रूटीन बहुत ज़्यादा टफ हुई भी है, या वो बहुत ज़्यादा जानबूझकर फोकस कर रहे हैं अपनी डेली रूटीन पर ताकि वो बहुत ज़्यादा परेशानियों के बारे में ना सोच सकें, ताकि वो बहुत ज़्यादा you know connection के बारे में ना सोच सकें। Because may be इस वक्त आप लोगों का कनेक्शन एक बड़ी डिफ़िकल्ट सिचुएशन में है जहाँ पर आपकी सेपरेशन है या ब्रेकअप है, या फिर अगर नहीं भी है सेपरेशन में भी आप लोगों की बात बात पर लड़ाई होती है, बहस हो जाती है, थोड़ा सा एक फ्रस्ट्रेशन वाला पीरियड चल रहा है आप लोगों का, बट आपके पर्सन इस चीज़ को अंडरस्टैंड शायद नहीं कर रहे हैं। वो आ, अपना माइंडसेट उन्होंने पॉजिटिव रखा हुआ है और वो ये चाहते हैं कि आप उन्हें सपोर्ट करें उनके गोल्स में, जो भी वो कर रहे हैं उसमें उनको सपोर्ट दें आप और पेशेंस रखें। सो, आपके पर्सन का मानना ये है कि अगर हमारी किस्मत में हुआ, तकदीर में हुआ, तो चीज़ें खुद ही नेचुरली अनफोल्ड होंगी और हमारे फेवर में हो जाएंगी। कुछ इस तरह से ये इंसान सोच रहे हैं इस वक्त और फील कर रहे हैं। ओवरऑल जैसा मैंने कहा, ये इंसान बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक है आप लोगों के फ्यूचर को लेकर, बट they really want कि जो इस वक्त आप लोगों के पास वो वक्त है उसमें एक दूसरे को सपोर्ट किया जाए, एक दूसरे की सपोर्ट बना जाए, एक दूसरे को परेशानी ना दी जाए। ये इंसान ये सोच रहे हैं कि फ्यूचर के बारे में सोच सोच कर अपने प्रेजेंट मोमेंट्स को ख़राब ना किया जाए। सो I do feel के हो सकता है आप लोगों के दरमियान ये एक प्रॉब्लम है कि आपके पर्सन कुछ प्लानिंग नहीं करते हैं आगे के बारे में, कुछ कहते भी नहीं हैं, कोई क्लैरिटी भी नहीं देते हैं because they don't want to, उनके पास कोई प्लान नहीं है। आई फील कि they just go with the flow. ये इंसान बहुत ज़्यादा प्लानिंग नहीं करते हैं, they just take it one day at a time, you know. वो uh, अपनी डे टू डे लाइफ पर ज़्यादा फोकस्ड रहते हैं, जो है बस उस पर फोकस्ड ज़्यादा रहते हैं। So they like to go with the flow और वो ये कहते हैं कि बस जो होगा वो देखा जाएगा, जो जिस मोमेंट में होगा। So I don't want to force things, you know, इस तरह की आ, सोच है आपके पर्सन की। सो, <clears throat> ये इंसान इस वक्त यही सोच रहे हैं कि आ, काश आप उनके इस माइंड सेट को अंडरस्टैंड करें। सो, इसके अंदर कुछ उनका गलत मकसद या आपका टाइम वेस्ट करना नहीं है, वो ये सोच रहे हैं। So they do want to heal the relationship with the mending card. अगर आप लोगों के दरमियान कोई बहस है, कोई प्रॉब्लम है इस वक्त चल रहा, ये इंसान उसको हील करना चाहते हैं आपके साथ मिलकर। आई ऑल्सो फील इस कार्ड को आज मैं डिफरेंट अंदाज में देख रही हूँ, मे बी ये इंसान कुछ आपके साथ सेलिब्रेट करना चाहते हैं मिलकर। uh, यहाँ पे थोड़ी डेकोरेशन हो रही है, I feel, I don't know, I feel कि जैसे ये इंसान कुछ प्लान कर रहे हैं, कोई सेलिब्रेशन, यू नो, कुछ छोटी सी सेलिब्रेशन, ये नहीं कि कुछ बहुत ह्यूज, मे बी आपको डिनर पर लेकर जाने का सोच रहे हों, कुछ इस तरह का जिससे आपका मूड अच्छा हो जाए, जिससे आप दोनों के दरमियान कनेक्शन हील हो जाए, यू नो, कोई इस तरह की एफ़र्ट आपके लिए करना चाहते हैं, आपके लिए टाइम निकालना चाहते हैं बिकॉज दे नो कि वो रिसेंटली बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहे हैं या वो कुछ जानबूझकर भी अपने आप को मसरूफ़ रख रहे हैं, बट दे नो कि उन्हें आपके लिए टाइम निकालना चाहिए और वो इस कनेक्शन को हील करना चाहते हैं। सो, ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.